स्वागत करता हूं आपका Arnav Pratap blog में। और आज मैं कोशिश करता हूं, यहां के बारे में बताया जाता है कि एक भूतिया स्टेशन है और यहां पर एक चुड़ैल रहती है। तो आज हम लोग कोशिश करेंगे यहाँ के बारे में जानने के लिए कि यहाँ पर वाकई में ये भूतिया स्टेशन है या फिर इसके बारे में मिथ से जो है प्रचार किया जा रहा है। आपको एक्सप्लोर करने वाला हूँ बेगुनकोदर स्टेशन। वीडियो पे बने रहेंगे, वीडियो को स्किप नहीं करेंगे और अंत तक देखेंगे। और जो चैनल पर नए हैं please subscribe कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को जितना हो सके इतना आप support कीजिएगा। तो मित्रों, बात यह है कि ये स्टेशन जो है एक बहुत ही छोटा सा स्टेशन है और ये स्टेशन बीच बीच में पड़ती है और इससे ठीक पाँच किलोमीटर आगे में आपका झालदा स्टेशन है और सात किलोमीटर पीछे में आपका कोटशिला स्टेशन पड़ता है। ये बीच बीच में स्टेशन होने के कारण स्टेशन पहले भी एक बार बंद हो चुका था, क्योंकि यहाँ पर ट्रेनें बहुत कम रुकती हैं। सुबह से शाम तक यहाँ पर जो है सिर्फ पाँच ही ट्रेनें रुकती हैं यहाँ पर। और छोटे मोटे यहाँ एक ही दुकान है चाय पीने के लिए, वो चाय पीने के लिए जो है यहाँ पर एक दुकान है और अन्यथा यहाँ पर आपको कुछ सुविधा यहाँ नहीं मिलेगा। और यहाँ का जो नाम लिख रखा गया है बेगुनकोदर स्टेशन, तो यहाँ से बेगुनकोदर गांव जो है वो पड़ता है आपको सात किलोमीटर। उसका नियरेस्ट गांव जो है वो है आपका बामनिया, जो कि झालदा से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। और ये देखिए दत-, दतुवन, ये दतुवन का गट्ठर रखा हुआ है। और जितने भाई लोग अगर दतुवन को जानते हैं और जो दतुवन के बारे में नहीं जानते हैं प्लीज़ कमेंट करेंगे। इससे दांतों की सफाई होती है, दातुन भी कहते हैं हम लोग, दतुवन भी कहते हैं, दातुन भी कहते हैं इसको। और ये देखिए <clears throat> आपका बेगुनकोदर स्टेशन का ये व्यू आपको दिखाई दे रहा है सामने में। और यहाँ पर एक्चुअली राजे का, राजा और महाराजा का समय का बात था कि यहाँ से सात किलोमीटर दूर में राज, राजा का जो गढ़ था उसको कहते थे बेगुनकोदर। और राजा का गढ़ होने के कारण, राजा का क्षेत्र होने के कारण में इसका नाम रखा गया बेगुनकोदर स्टेशन। अन्यथा बेगुनकोदर यहाँ से बहुत दूर है। और यहाँ से आपका सामने में पड़ता है आपका बामनिया, जो कि रोड के पास में ही है। बामनिया से यहाँ पर आपका जो है पाँच सौ मीटर की दूरी पर बामनिया है। और यहाँ पर आपको <clears throat> ये नज़ारा दिखाई दे रहा है कि आप देखिए, ये हो गया आपका स्टेशन, बहुत ही छोटा सा स्टेशन है। और यहाँ के बारे में मैंने बहुत पता किया, बहुत जानकारियाँ ली यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर ये सभी बताया जा रहा है कि ये सब मिथ है, ये कोई यहाँ पर चुड़ैल भूत ऐसा कुछ है नहीं यहाँ पर, और झूठ मूठ का मिथ फैलाया जा रहा है। और हमारा चैनल अंधविश्वास को जो है दूर करती है, इसलिए चैनल को support कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। जितना हो सके उतना इस चैनल को जो है आप support कीजिएगा। दोस्तों आप देखिए, ये ही begunkodar station है और यहाँ पर जो है बस ये सिर्फ पाँच ही ट्रेन अभी यहाँ रुकती हैं सुबह से शाम तक में। और यहाँ से उतरने पर कोई गाड़ी घोड़ा आपको नहीं मिलेगा यहाँ से, और फिर यहाँ से आपको जो है पैदल ही जाना पड़ेगा। ये देखिए ये स्टेशन है और यहाँ का व्यू आप लोग देख लीजिए, चारों तरफ गांव का व्यू है। ये देखिए इधर भी गांव है, चारों तरफ ही गांव है, आपको गांव ही गांव दिखाई देगा आपको। और ये यहाँ का स्टेशन है और मैं कोशिश करूँगा अधिक से अधिक आपको यहाँ के <clears throat> बारे में बताने के लिए, आप पूरी तरह से आप जान जाएं। और महतो अर्णव ब्लॉग को सपोर्ट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको मैं जो है आपको दिखाते रहूँगा, नई नई जगह का जानकारी दूंगा आपको। और ये देखिए एक हैंडपम्प है सामने में, ये देखिए ये स्टेशन है। और जितने भी ब्लॉगर हैं, वीडियो का चैनल जितने भी बनाते हैं, जितने भी यूट्यूबर हैं, प्लीज़ वो आएंगे, आ कर के यहाँ देखेंगे और देखने के बाद ही उनको मालूम चलेगा कि यहाँ चुड़ैल रहती है या भूत रहती है। झूठ मूठ अंधविश्वास को नहीं बढ़ाया जाए। ये स्टेशन जो है साफ़ सुथरा है, यहाँ पर कोई चुड़ैल नहीं है, कोई भूत नहीं है। यहाँ पर सभी आदमी लोग जो आराम से रहते हैं, रात हो अंधेरा हो कोई डरने की बात नहीं है। और यहाँ की जनसंख्या बहुत कम रहने के कारण रात को ट्रेनें यहाँ कम रुकती हैं, क्योंकि यहाँ पर लोकल ही सिर्फ ट्रेन रुकती है। और इसके आगे में एक स्टेशन है झालदा स्टेशन, वहाँ पर आपको सभी ट्रेनें रुकती है, इसलिए यहाँ के आदमी लोग झालदा स्टेशन चले जाते हैं। यहाँ आने की, क्योंकि यहाँ आने का एक प्रॉपर रूट भी नहीं है और गाड़ी भी का भी साधन यहाँ पर नहीं है, इसलिए आदमी यहाँ नहीं आते हैं। दिन भर में सिर्फ पाँच ही यहाँ ट्रेन रुकती हैं। देखिए बाबा हमारे जो है यहाँ पर नहा रहे हैं, एक चापाकल है यहाँ पर और बाबा का दुकान बगल में है।
दो साल से है।
बाबा का ट्रेन जा चुकी है और मैं यहाँ का जो स्थानीय निवासी है और जो यहाँ काम करते हैं, कोशिश कर रहा हूँ मैं उन लोग से बात करने के लिए। और जो सच्चाई क्या है, यहाँ पर भूत प्रेत चुड़ैल यहाँ रहती है नहीं रहती है, ये उनसे हम लोग थोड़ा सा पूछने की कोशिश करते हैं ताकि मालूम चले, सच्चाई सबके सामने में आना चाहिए कि यहाँ पर वाकई में भूत प्रेत चुड़ैल रहती है या नहीं रहती है, या फिर झूठ मूठ का अफवाह फैलाया जा रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर एक चाचा हैं जिनका दुकान है यहाँ पर, और भाई साहब यहाँ पर हैं, शायद रेलवे में ही सर्विस करते होंगे। और एक दादा भी बैठे हुए हैं यहाँ पर, इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं। नमस्कार दादा।
हाँ बोलिए।
बोल रहे हैं दादा कि यहाँ पर जो है आदमी आदमी यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो है भूत चुड़ैल डायन रहती है और यहाँ पर ट्रेन नहीं रुकता है, क्या ये सच्चाई है या फेक है?
नहीं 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 नहीं, देखिए ये हम लोग रेलवे वर्कर हैं, ये रांची डिवीज़न में गिरता है ये ला। तो हम लोग इतना दिन यहाँ ड्यूटी करते हैं, रात भी हम लोग को ड्यूटी पड़ता है, यहीं पर रहते हैं। आज तक कोई आज यहाँ हम लोग विश्वास से नौकरी कर रहे हैं, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं हुआ। जो ये सब माने भूत है प्रेत है, ये सब जो प्रचार किया है ये सब झूठ है। इतना बड़ा बना एरिया को हम लोग को बदनामी कर रहा है जो भूत प्रेत के बारे में, ऐसा माने कुछ नहीं है। आज तक हम लोग इतना ड्यूटी किए हैं, अगल बगल गांव इतना है, सब आता है जाता है आदमी रहता है, चार पाँच गो गाड़ी एक्सप्रेस गाड़ी नहीं रुकता है यहाँ, लेकिन पाँच गो जो लोकल ट्रेन है यहाँ रुकती है, बहुत आदमी रहता है। स्टेशन मास्टर या माना रेलवे का कॉन्टैक्ट आदमी नहीं है, या कॉन्टैक्ट आदमी नहीं है, रेलवे का परमानेंट आदमी नहीं है इसमें टिकट काटने में, कॉन्टैक्ट वाला में काम हो रहा है। आदमी तो बहुत रहता है, आता है जाता है सब, कोई सब कुछ बात नहीं।
अभी अभी सोशल मीडिया में चारों तरफ हम लोग को सुनने के लिए मिलता है कि यहाँ भूत रहता है, ट्रेन के आगे आगे दौड़ती है, ट्रेन के पीछे पीछे दौड़ती है, क्या ये सच्चाई है या फिर ये क्या है?
नहीं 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 नहीं, ये सब झूठ वो लोग जो आके जो सब बना के लिया है, जो एक ट्रेन का आगे एक औरत का पिक्चर देता है, छवि भेजा भेज देता है, ये दौड़ के जाता है, हाई पेड़ से उठता है, तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज हम लोग इतना दिन से काम कर रहे हैं, कुछ अब तो मिलवे नहीं की कुछ। ये सब झूठे सब प्रचार कर रहा है सब। जो बात आता है बाहर का आदमी कुछ माने ऐसा अपना मन मर्जी से सब प्रचार करके चल जा रहा है। हम लोग को एरिया का बदनामी कर रहा है।
अच्छा, इसका
हम भी लोकल हैं, बाहर का आदमी नहीं है, <laughs> लोकल है।
अच्छा अच्छा, आप दादा आप कितने साल से नौकरी कर रहे हैं यहाँ पर?
हैं?
आप कितने साल से नौकरी कर रहे हैं यहाँ पर?
हैं? आज बीस साल से।
आप बीस साल से आपको कुछ दिखाई नहीं दिया यहाँ पर?
नहीं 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 नहीं, कुछ नहीं,
इस इसका मतलब तो ये हुआ कि यहाँ पर कुछ है नहीं।
कुछ है नहीं, कुछ है नहीं।
आप आप यहाँ रात को भी रुकते हैं?
हाँ जी, हम लोग को नाइट पेट्रोलिंग चलता है, ये सब अब रुकता है यहाँ, बैठता है, उठता है, जाता है, खाना वाना सब कुछ खाते हैं यहीं पर हम लोग।
अच्छा अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कम से कम आप हमारे व्यूअर्स को जो है सच्चाई आपने बताया कि सच्चाई ये है ना कि यहाँ पर भूत और प्रेत और ट्रेन के पीछे और आगे दौड़ने वाली कुछ जो है।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
और हमारा चैनल जो है अंधविश्वास को दूर भगाती है और इस तरह से जो है झूठ मूठ अफवाह जो है नहीं फैलाती है। चलिए एक दादा और भी बैठे हुए हैं, थोड़ा उनसे भी बात कर लेते हैं। दादा नमस्कार। दादा आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पर जो बताया गया है कि भाई यहाँ पर भूत है, प्रेत है, चुड़ैल है, आपको क्या कहना है इसके बारे में?
नमस्कार दादा। देखो हम तो यहाँ कम से कम हमारा अट्ठाईस साल उम्र है और कम से कम हम यहाँ से पंद्रह बीस साल से काम कर रहे हैं। आते जाते हैं इधर ट्रेन जो रुकती है उसमें हम थोड़ा बहुत इधर उधर सब्जी वब्जी ले लेके आते जाते हैं।
अच्छा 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 अच्छा, यानी कि आप जो है सब्जी का व्यापार करते हैं।
हाँ व्यापार करते हैं और हम लोकल आदमी हैं यहीं के हैं।
अच्छा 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 अच्छा
सामने हमारा गांव है, ठीक है ना। अभी तक तो आज तक कभी कोई ऐसा नहीं हुआ है जो यहाँ पे भूत या प्रेत कोई दिखाई दिया किसी को भी।
लेकिन जो ये बाहर का जो आदमी आते हैं ना, सब बाहर का मतलब मीडिया से लोग आते हैं, बाहर से बहुत दूर दूर से आते हैं।
अच्छा, बाहर का बोले तो बाहर का मतलब? अच्छा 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 अच्छा
और एक बार तो उनसे हमारा झगड़ा भी हो गया है और उनको हमने बोला भी कि भाई ऐसा मत करो, ये सब कर करके जो हमारा स्टेशन को बदनाम कर किया जा रहा है।
अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा। यहाँ पर दोस्तों मैं फिर से बोलना चाह रहा हूँ आपको, एक बार देख लीजिए कि यहाँ पर कुछ नहीं है। और आप ये सब जो है ये सब फैलाना बंद करो आप लोग। और जिसको नहीं है यकीन वो खुद आए यहाँ चल करके, सिर्फ इंटरनेट के भरोसे पर बैठ घर में बैठ करके देखने से नहीं चलेगा आपको।
बस बस बस, नहीं चलेगा,
आप खुद आइए, खुद आकर के यहाँ देखिए, विजिट कीजिए, समझिए, यहाँ के गाँव के आदमियों से बात कीजिए आप। उसके बाद आप देखिए कि यहाँ पर वाकई में जो है भूत प्रेत यहाँ पर है या नहीं है। झूठ मूठ का बात फैलाने से जो है यहाँ का जगह का बदनामी होता है और यहाँ के आ, यहाँ स्टेशन का बदनामी होता है।
कुछ भी नहीं है। हाँ, हमारे जगह का बदनामी है ना, हमारे स्टेशन का बदनामी हो रहा है। इधर दूर दूर से आदमी नहीं आ रहा है ट्रेन चढ़ने के लिए, डरते हैं,
यहाँ पर जो है रात को भी ट्रेन रात को नए आदमी जो है आने से रुकते हैं, वो लोग
फिर ट्रेन नहीं रुक रहा है अभी।
हाँ वो तो मीडिया
हाँ
डरते हैं वो लोग।
के माध्यम यूट्यूब में दुनिया भर जानकारी हो गया है कि हाँ हमारे यहाँ भूत है ही है, डर डर लगता है, कोई ऑटो फोटो नहीं आता है, टोटो भी नहीं आता है डर से।
हाँ हाँ, बस बस, डर लगता है ना, तो इसलिए नहीं आते हैं, डर से टोटो भी नहीं आता है। वैसे तो हम तो लोग तो यहीं ही रहते हैं,
ये नहीं रहते हैं, हम लोग लोकल हैं इसलिए तो हम लोग को कोई या नहीं, लेकिन बाहर जो प्रचार हो गया है, प्रचार के चलते जो बाहर लोग आदमी आता है तो वो लोग डरता है।
अच्छा अच्छा।
यही बात है, खाली खाली प्रचार का चलते ही मैंने इतना बदनामी हुआ है, नहीं तो कुछ नहीं है यहाँ।
कुछ भी नहीं।
जो प्रचार कर रहा है उन लोग को आने बोलिए, उन लोग आके देखिए यहाँ, जब भूत नो प्रेत नो डायनी जोनी कुछ कुछ है, कुछ नहीं है यहाँ।
इस सबको, ये सब जितने भी भ्रांतियाँ हैं इस सबको बंद किया जाए, अंधविश्वास को दूर किया जाए। और हमारे चैनल की प्राथमिकता यही है कि अंधविश्वास न फैले, इसलिए हम लोग इतना कोशिश करके यहाँ से आदमियों से मैं कोशिश बात करने की कोशिश कर रहा हूँ कि सच्चाई सबके सामने आना चाहिए, झूठ मूठ का जो है ये सब जो है गलत बातें जो है फैलानी नहीं चाहिए। यहाँ पर हमारे एक चाचा हैं, इनका एक दुकान है, देख लीजिए।